Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है और आज मैं आपको बताने वाली हूँ वास्तु के अनुसार कि आपको किस दिशा में घड़ी नहीं लगानी चाहिए। जैसा कि हम सभी जानते हैं, vastu shashtra एक ऐसा शास्त्र है जिसके हिसाब से हम लोग हर चीज़ करते हैं और जिससे कि घर में खुशहाली आए और धन की कमी ना हो, साथ ही साथ परिवार के किसी भी व्यक्ति को कोई भी समस्या ना हो। इसके कारण हम बहुत सी चीज़ें लेकर आते हैं अपने घर में और बहुत सी चीज़ों को ढंग से हम सजा के रखते हैं, उठा के रखते हैं। हम अपने घर में ऐसी चीज़ें रखते हैं या लेकर आते हैं जिससे घर में मौजूद जो भी निगेटिविटी है, नकारात्मक ऊर्जा है, वो निकल जाए और सकारात्मक ऊर्जा हमारे घर में आए। हम सब यही चाहते हैं कि हमारा जीवन में कभी भी खुशियाँ जो हैं वो उसकी कमी ना हो, साथ ही साथ परिवार के किसी भी सदस्य को कोई बीमारी या अन्य समस्या ना हो। इसके लिए हम हमेशा जागरूक रहते हैं, लेकिन हम आ, कुछ कुछ चीज़ें जो हैं, छोटी छोटी चीज़ें वो हम भूल जाते हैं, भूल कर हम गलतियां कर बैठते हैं जिसके कारण कि हमारे घर में निगेटिविटी आ जाती है। और उसमें से एक बहुत बड़ी चीज़ ये भी है कि हम घड़ी लगाते समय कभी भी ध्यान नहीं देते कि हमें किस दिशा में घड़ी नहीं लगानी चाहिए। तो मैं आपको बताने वाली हूँ आज की किस दिशा में आप घड़ी लगाएं। vastu shashtra के अनुसार घर या office की जो दक्षिणी दिशा की दीवार होती है उस पर कभी भी घड़ी नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि दक्षिण दिशा को यम की दिशा माना गया है और हिंदू शास्त्रों में यम को मृत्यु का देवता माना गया है। इस दिशा में घड़ी लगाने से बिजनेस के मार्ग में बाधाएं आनी शुरू हो जाती हैं और आपको बिजनेस में लॉसेस होने लग जाते हैं। साथ ही घर के लोगों पर भी इसका नकारात्मक असर पड़ता है, बीमार रहने लगते हैं लोग, जिससे पैसे का पैसे की हानि होती है। इसलिए घर की दक्षिण दिशा के अलावा, घर की दक्षिण दिशा पे तो आपको भूल कर भी लगानी नहीं घड़ी, और साथ ही साथ घर के मुख्य दरवाजे के ऊपर भी घड़ी न लगाएं। बहुत से लोग घर के मुख्य दरवाजे के ऊपर घड़ी लगा देते हैं, जो कि बहुत ही अपशकुन माना गया है vastu shashtra के हिसाब से। तो ये थी कुछ बातें घड़ी से जुड़ी हुई। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और अधिक जानकारी जानना चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।